बॉर्णिंग कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूँ बच्चो आप सभी बहुत अच्छी होंगे चलिए बच्चो आज हम सभी सॉल करेंगे हमारे वर्कशीट 5 सब्जेक्ट है बच्चो साइन्स क्लास 6 की बच्चो मैं या बात कर रही हूँ डेट है 20 जुलाई 2021 बच्चो आज का टॉपिक है different parts of a plant plant के बच्चो जैसे हमारे भी अलग-अलग parts होते हैं body parts इसी तरह plants के भी अलग-अलग parts होते हैं let us see the different part of a plant a plant has root stem flower and leaves roots are found under the earth stem is green but sometimes it is brown in color on which leaves are found which are green in color flowers are colored and mostly have skin flowers are colored flowers बच्चो colorful होते हैं खुश्बूदार होते हैं describe the role of each part of a plant plant which keeps a plant alive and healthy तो बच्चो आप सभी को यहां बताने हैं each part of plant plants के कौन-कौन से parts होते हैं which keep a plant alive and healthy तो first देखें बच्चो stem stem तो बच्चो stem जो होता है वो कैसे plant को help करता है तो यहां लिखेंगे बच्चो जो plant होता है बच्चो वो stem plant को support करता है ठीके उसकी branches को leaves को flowers को इन सभी को support करता है खड़े रहने में और उनमें बच्चो food, water, minerals transport होने के लिए उनमें help करता है सभी को आया अच्छे से समझ में कि किस तरह से जो stem है वो help करता है तो it supports the branches leaves flowers and fruits it transports food water and minerals to other part of of the plant roots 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 कैसे help करती है तो बच्चो जो soil foot soil plant प्लांट को जो water absorb mineral करता है soil से ठीक है यहां लिखेंगे fix the plant बच्चो जब fix हो जाती है roots तो plant हमारा कहीं भी नहीं जाता है वो उसी जगह पे रहता है fix the plant firmly and absorb water and minerals from the soil आया सभी को समझ में next देखे leaf leaf कैसे help करती है बच्चो leaves से बच्चो plants अपना खाना बनाते हैं तो यहां लिखेंगे the leaves make food for the plant next flowers flowers बच्चो form fruits and fruit form seeds बच्चो flowers से fruits बनते हैं fruit से seeds बनते हैं और seeds से एक नया पौधा बनता है ठीक है तो यहां लिखेंगे flower फ्रूर फ्रूर फ्रूर्म फ्रूर्ट यहां बच्चो आपकी वर्क्षीट ग्म्प्लीट होती है हमने यहां लिखेंगे जो प्लांट्स के होते हैं उनके क्या क्या रोल्स होते हैं तो इस तरह से बच्चों आप सभी वीडियो को देख करके और अपनी वर्क्षीट को सॉल्व करें उमीद करती हूं बच्चों आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज आप सभी बच्चों चैनल को online classes को जरूर subscribe कीजे thanks for watching the video have a nice day students